Dear students, welcome to Edu Hub. Edu Hub online classes में आपका स्वागत है। मैं हूं जयंत। तो दोस्तों, आज आपके लिए एक बहुत बड़ी न्यूज़ निकल के आ रही है। कोरोना महामारी की वर्तमान स्थिति को देखते हुए कक्षा 10 की परीक्षाएं निरस्त कर दी गई है। छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल रायपुर की तरफ से नोटिफिकेशन आया है। दोस्तों, ये आदेश आया है कोरोना महामारी को देखते हुए कक्षा 10 की जितनी भी परीक्षाएं थी उन सभी को जो है निरस्त कर दिया गया। मंडल द्वारा जारी असाइनमेंट के आधार पर विद्यार्थियों को अंक प्रदाय किए जाएंगे। क्या किया है कि इनको असाइनमेंट दिया गया है स्टूडेंट को, उन असाइनमेंट के बेसिस पे ही उनको मार्क्स दिए जाएंगे। यदि किसी छात्र ने असाइनमेंट नहीं किए या असाइनमेंट में न्यूनतम अंक प्राप्त नहीं किए हो तो ऐसी स्थिति में न्यूनतम उत्तीर्ण अंक प्रदाय किए जाएंगे। देखो, अगर किसी बच्चे ने असाइनमेंट ही नहीं किया है, ठीक है, या असाइनमेंट के अंदर न्यूनतम अंक आया है तो भी उसको जो है उत्तीर्ण अंक प्राप्त किया जाएगा, तो भी उसको जो है उत्तीर्ण तो किया ही जाएगा, ठीक है, पास जितना मार्क्स उसको दिया जाएगा। और जिसके मार्क्स अच्छे होंगे वो किसके बेसिस पे, असाइनमेंट के बेसिस के ऊपर। यदि कोई विद्यार्थी प्राप्तांकों से असंतुष्ट होता है तो कोरोना महामारी नियंत्रित होने के पश्चात उसे श्रेणी सुधार हेतु परीक्षा में बैठने की अनुमति भी दी जाएगी। तो ये भी कहा है कि अगर कोई स्टूडेंट ये चाहता है कि नहीं मेरे मार्क्स इंप्रूव हो, मेरे को ये जो अभी मेरे को जो है डिवीज़न मिला है या जो मेरे को प्राप्तांक मिले हैं उससे मैं संतुष्ट नहीं हूँ, तो वो क्या कर सकता है, दोबारा से एग्जाम भी दे सकता है। लेकिन कब, जब कोरोना महामारी नियंत्रित हो जाए उसके पश्चात फिर एग्जाम में बैठने की उसको अनुमति दी जाएगी। सेकंड, मंडल द्वारा दिनांक 3 मई से 24 मई, दिन 3 मई से लेकर 24 मई की जो आयोजित होने वाली 12वीं कक्षा की जो परीक्षा थी उसको भी स्थगित करती है अभी। तो वर्तमान में जो 10th क्लास की परीक्षाएं थी उसको तो निरस्त कर दिया गया है और जो 12th क्लास की जो परीक्षाएं 3 मई से स्टार्ट होने वाली थी और 24 मई तक चलने वाली थी उसको अभी पोस्टपोन किया गया है, स्थगित किया गया है। कोरोना महामारी की स्थिति में सुधार के पश्चात नया टाइम टेबल जो है आपका जारी किया जाएगा। तो दोस्तों, ये छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल रायपुर की तरफ से था। rbse का भी बहुत ही जल्दी यही निर्णय आने वाला है कि 10th का तो कैंसिल होने वाला है और 12th क्लास की जो, जो कक्षाएं हैं या उनका एग्जाम जो है वो थोड़े दिन बाद होंगे, क्योंकि अभी कोरोना की वजह से एग्जाम नहीं हो सकते हैं। तो ये जो न्यूज़ थी ये मैंने अभी आपके साथ शेयर की है। अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा दोस्तों, जिससे जो भी आगे की अपडेट आए वो मैं आपको प्रोवाइड करा पाऊँ। ठीक है friends, thank you, have a nice day, bye bye.